हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू आर चैनल सवीता एंड डलीन व्लोग्स तो फ्रेंड्स आज मैं एको नई रेसिपी लेके आई हूँ जो है पालक पनीर जिसके लिए पालक को मैंने साफ करके धोके रख लिया है यहां मैंने लिया है 300 ग्राम पनीर 3-4 हरी मिर्चे और 1 इंच अधरप का टुकड़ा दो 3 त्यामाटर और दो 3 ही मैंने यहां प्याज लिया है यहां मैंने लिए धनिया पाउड़क गरम मसाला हल्दी और नमक तो सबसे पहले हम क्या करेंगे सबसे पहले हम पालक को उबाल लेंगे तो चलिए अब यह रेसिपी पालक दाल दाल दिया है और मैं इसमें आधा कप पानी डालूंगी और इसके बाद इसमें अपने टेस्ट के कोडी नमक उबालते हुए मैं इसमें सिर्फ नमक ही यूज करूंगी उबालते हुए इसमें नमक डालने का ये बेनिफिट होता है कि जो इसकी गीननेस होती है वो बनी रहती है तो इस वज़े से हम इसमें उबालते हुए साथ में नमक डाल देंगे तो चलिए इसमें हम दो विसल लगवाएंगे जब तक यह तयार हो रहा है तब तक हम अपनी ग्रेवी तयार कर लेते हैं और अपना परीर कट कर लेते हैं यहां ग्रेवी के लिए मैंने टमाटर काट लिया है अद्रक काट लिया है अब मैं प्याच काट रही हूँ मैं यहां रेड चिली का यूँज नें किया है। मैं यहां पर ग्रीन चिली का यूज नहीं हुआ है। को कि इस तार से छोटी पुरेत इस पनीय तो इस हीजिद्व पनीय के läuft , यहां पर हम पनीय को इस तरा से कट कर लेंगे आपको जिस भी शेप में चाहिए आप उसी शेप में इनको कट कर सकते हैं, ये देखिए हमारी ग्रेवी अब पिसकर तयार है, तो जब तक हमारा पालक ठंडा होता है, तब तक हम चलो ग्रेवी बना लेते हैं, ये देखिए मैंने अब कड़ाई में तेल डाल दिया है, मैं यहां रिफाइन ओल यूज़ कर रह ये देखिए हमारा फेर गरम हो चुका है, तो यहां पर अब मैं सबसे पहले जो हमने ग्रेवी तयार की है, वो डालेंगे, ये देखिए हमारा पालक उबल कर तयार है, ये देखिए इसके पत्ते अभी भी कितने ग्रेइन हैं, तो जब ये थोड़ा सा ठंडा होता है, तो इसको भी हम पीस लेगे, ये दिखिए फ्रेंट्स, अब हमारी ग्रेवी पक चुक्या है, क्योंकि ग्रेवी ने अपना तेल, ये दिखो, साइडों में छोड़ दिया है, तो अब हम यहां क्या करें, मसाले एड़ करेंगे, मैं यहां पे आदे से भी, आद geschी थोड़ा सा चंबचू, मैं रल्डी उसकर रहे हूं, धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, इसस बीक्रिक नमक सा UP, यहां मैं इसतना पालक मिलेशा, अधैने मिलेशा, अधैन 나올 नमक की, यांूँ मैं यहां मैं तो इसको भीकूबाए मं ruy और मिर्च तो भी जुआजिए चयार के हाँ अशूए चयार ऐए मसाले दिए तरह मिक्स कर से यह मिक्सराद अबताय करें अबता हो जाए आ SAY WA lesha ज़ meter ने शाल के पालख iба के मार में तरहाद ने टिए म buffalo अच्छी तरह से लिक्स को छो गें तो यहां मैं पालक ड़ाइमें मैं यहां मर inve दूंगी िए हमने इसमें पालक डाल दाल दिया है, और इसको मसाली कता परकाई हो जाए गें तो तब तक हम इसको फॉ पक ने रएते हैं यह देखें आपनीर पनीर डालें के बाद ऑड पकाएंगे और पलेटिंग करेंगे इसके बाद हम इसकी प्लेटिंग करेंगे, हमने पालक और पनीर को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है, इसको 5-10 मिन थोड़ा सा हम पकाएंगे ताकि पनीर में थोड़ा सा मसारले जैसे अच्छी से मिक्स हो जाएं आप यहाँ पे पनीर को तल के या हलका सा सोते करके भी इसमें डाल सकते हैं मैंने इहा पनीर सिंपल ही उज गिया है । आपको जैसा पसद हो आप इसमें वैसा ही यूस कर सकते हैं यह देखिए spiritual upना प्रेटिश करने स्टज़ाश जुआशेड़ाआ है用 Department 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 पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू फर वाचिंग